नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं विशेषण से संबंधित सभी प्रश्न। हिंदी व्याकरण के विशेषण टॉपिक को हम लिए हैं। Bihar_board_12th_class का हम देख रहे हैं, हिंदी व्याकरण देख रहे हैं। जो एग्ज़ाम में इससे क्वेश्चन बनते हैं उसे रिमेंबर करना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने कई टॉपिक को हमने देख लिया है, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, ये सभी टॉपिक को हमने देख लिया है। इस वीडियो में हम विशेषण टॉपिक को लिए हैं और इससे संबंधित जितने भी प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं या पूछे जा सकते हैं सभी को देखने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, Bihar_board_12th_class का है दोस्तों हिंदी व्याकरण। ठीक है, व्याकरण। ठीक है दोस्तों, शुरू करते हैं बिना किसी देरी के साथ। पहला प्रश्न है जो पूछा जा चुका है 2019 के साइंस स्ट्रीम के पूछा गया है, स्मरण का विशेषण क्या होगा? तो स्मरण का विशेषण क्या हो सकता है? विस्मरण, संस्मरण, स्मरणीय, अस्मरण। तो सही उत्तर हो जाएगा स्मरण का, स्मरण का हो जाएगा। ये स्मरण तो उच्चारण में दिख रहा है लेकिन अ नहीं दिखना है इसमें। ठीक है, तो इसका सही उत्तर सी हो जाएगा, स्मरणीय। स्मरणीय विशेषण हो जाएगा स्मरण का दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन है, प्रसंग का विशेषण क्या होगा? प्रसंग का विशेषण अप्रसंग होगा, सप्रसंग होगा, प्रासंगिक होगा, इनमें से कोई नहीं। ये पूछा जा चुका है क्वेश्चन। इसका सही उत्तर है प्रासंगिक। प्र, प्र, प्रासंगिक, प्रासंगिक जो है ये प्रसंग का विशेषण होगा दोस्तों। तो इसका सी नंबर इसका सही उत्तर है। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। आलस का विशेषण क्या होगा? आलस, आलस का विशेषण क्या है? आलस्य है, आलसवान है, आलसी है, आलास है। आलास, देखिए सभी एक जैसे लग रहे हैं लेकिन इसमें एक ही आंसर सही होगा, एक ही ऑप्शन सही होगा। तो सही उत्तर सी नंबर आलसी हो जाएगा, आलसी हो जाएगा। विशेषण कैसे हम पहचानेंगे दोस्तों? विशेषण के बाद संज्ञा का यूज किया जाता है। जैसे आलसी आदमी, ये भी हो सकता है, आलसी व्यक्ति, ये भी हो सकता है, लेकिन आलस्य व्यक्ति नहीं हो सकता है, आलसवान व्यक्ति नहीं हो सकता है। ठीक है, आ, आलास तो हो ही नहीं सकता है। ठीक है, तो आलसी, ठीक है, किसी संज्ञा के पहले उस इस चारों को हम पुट कर देंगे और देखेंगे रिजल्ट कि कौन सा शब्द सही बैठ रहा है, उसे हम विशेषण कहेंगे दोस्तों। ठीक है, आगे देखते हैं, इसका तो हो गया सी नंबर सही है। चौथा देखिए, उच्च शब्द का विशेषण क्या होगा? उच्च शब्द का विशेषण क्या होगा? उच्चतर, ऊंचाई, ऊंचा या फिर उच्च। तो सही उत्तर हो जाएगा ए, उच्चतर। क्या हो जाएगा? उच्चतर इसका सही उत्तर है। उच्च का विशेषण उच्चतर हो जाएगा। ठीक है, नमक का विशेषण क्या होगा? नमक का विशेषण बताना है। आयोडीन तो उसमें पाया जाता है ना, लेकिन नमकीन टाटा, देखिए टाटा नमक में आयोडीन पाया जाता है, ये भी दे दिया है, या नमकीला, ठीक है, ये दोनों देखने में सेम लग रहा है, लेकिन सही उत्तर क्या हो जाएगा? नमक का नमकीन सही उत्तर हो जाएगा। तो बी नंबर इसका सही उत्तर सही है दोस्तों, नमक का विशेषण नमकीन होगा। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। विशेषण के मूलतः कितने प्रकार होते हैं? कोई पूछ देगा आपसे विशेषण के मूलतः कितने प्रकार होते हैं, ये पूछा भी गया है एग्जाम में। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? बी नंबर चार। चार विशेषण के प्रकार होते हैं, मुख्यतः चार प्रकार होते हैं दोस्तों। आगे देखते हैं, शिव का विशेषण क्या होगा? शिव का विशेषण क्या होगा? शिव का ये पूछा गया 2020 के आईएससी में पूछा गया है, इंटरमीडिएट के साइंस में पूछा गया है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? शिव का सॉरी विशेषण तो शिव का होता है शैव, जैसे ठीक है विष्णु का वैष्णव ऐसे होता है ना, तो इसका शिव का हो जाएगा शैव। तो शैव शिव का विशेषण है, ए नंबर इसका सही उत्तर है। ठीक है, आगे देखते हैं, दिन का विशेषण क्या होगा? रात, दिवा, दैनिक, दोपहर। तो दिन का विशेषण हो जाएगा दैनिक। ठीक है, दिन का विशेषण हो जाएगा दैनिक, सी नंबर इसका सही उत्तर है। ठीक है, आगे देखते हैं, स्वर्ण का विशेषण बताना है। इसमें स्वर्ण का विशेषण क्या होगा? स्वर्णिम, सोना, सोना तो ओरिजिनल नेम हो गया, ठीक है, मतलब कि ये तद्भव शब्द है सोना, स्वर्ण, स्वर्ण तत्सम है। स्वर्णकार जो बनाते हैं सोना को, सोना पर काम करते हैं। स्वर्णाभ, स्वर्णाभ, तो क्या हो जाएगा सही उत्तर? देखिए स्वर्णिम इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो ए नंबर इसका सही उत्तर स्वर्णिम है। ठीक है, आगे देखते हैं, लोक का विशेषण क्या होगा? लोक का विशेषण आपको बताना है, ये भी पूछा जा चुका है, आर्ट्स वाले एग्जाम में पूछा गया है 2020 में। लोकेश, लोकेंद्र, लौकिक या फिर लोकपरक। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका आप बताइए। लोक का विशेषण बताना है, तो सी नंबर इसका सही उत्तर है लौकिक। लौकिक इसका सही उत्तर है, लोक का लौकिक। लोकेश तो किसी व्यक्ति का नाम हो जाएगा, लोकेंद्र व्यक्ति का नाम हो जाएगा, लोक परक नहीं हो सकता, लौकिक हो जाएगा। सी नंबर इसका सही उत्तर है। आगे देखिए, ग्राम, ग्राम का विशेषण बताना है, तो ग्राम का ग्रामीण होगा, ग्रामवासी होगा, गांव होगा, फिर या फिर गंवाई। तो हमने जैसे स्वर्ण का देखा था सोना था, तो सोना हो ही नहीं सकता है, तो उसी प्रकार गांव हो ही नहीं सकता है। ठीक है, गंवाई, गंवाई हो सकता है या नहीं बताइए। गंवाई नहीं भी हो, नहीं हो सकता है, ग्रामवासी भी नहीं हो सकता, ग्रामीण हो जाएगा। ठीक है, तो ए नंबर इसका सही उत्तर है, तो ग्राम का ग्रामीण। ठीक है, आगे देखते हैं, मास का विशेषण क्या होगा? मास का मासिक, माह, महीना या वर्ष। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा मास का? तो मास का सही उत्तर हो जाएगा मासिक, माह, महीना या वर्ष, तो मास का मासिक हो जाएगा। ए नंबर इसका सही उत्तर है। आगे देखते हैं, साहित्य का विशेषण क्या होगा? साहित्य का विशेषण साहित्यकार हैं, साहित्य है या सहित या दर्शन। तो तेरह का सही उत्तर क्या हो जाएगा? साहित्यिक। साहित्य का साहित्यिक, साहित्यिक जो है इसका सही उत्तर है, ठीक है, बी नंबर। आगे देखते हैं, जाति का विशेषण क्या होगा? जाति का जाति, जातीय, जन्म या जन, जनत्व। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा जाति का जातीय, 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 बी नंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा। पंद्रह देखिए दोस्तों, कम का विशेषण क्या होगा? कम का क्रमिक होगा, क्रम होगा, क्रम, क्रमिकता, करण। सही उत्तर क्या हो जाएगा पंद्रहवां का? पंद्रहवां का ए नंबर क्रमिक सही उत्तर है इसका, क्रमिक इसका सही उत्तर है। आगे देखते हैं, कांटा का विशेषण क्या होगा? कांटा का विशेषण बताना है, तो कांटा है, कांटा का विशेषण क्या होगा? ठीक है, चंद्र बिंदु है इस पे, कांटा, सॉरी इस पे नहीं, कांटा, इस पे चंद्र बिंदु है, ठीक है, कांटा। कांटा का विशेषण हो जाएगा कांटे, कटीला, काल या इनमें से सभी, सही इनमें से कोई नहीं। तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा बी नंबर कटीला इसका सही उत्तर है। तो कांटा का, कांटा का सॉरी इसी पे है, कहाँ पे, तो कटीला इसका सही उत्तर है, ठीक है। अर्थ का विशेषण क्या होगा? अर्थ, अर्थ का विशेषण क्या होगा? तो अर्थ का आर्थिक इसका सही उत्तर हो जाएगा। सत्रह का सी नंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, अंश का विशेषण क्या होगा? अंश का आशिक तो होगा नहीं, आशिक नहीं, आंशिक है, ठीक है। अंशकालीन है, अंशकालीन होगा या अंशकाल होगा या अंश होगा। तो अंश का क्या हो जाएगा सही उत्तर? तो अंश का सही उत्तर हो जाएगा डी नंबर आंशिक, आंशिक इसका सही उत्तर है। तो अंश का आंशिक सही उत्तर है, ठीक है, डी नंबर इसका सही उत्तर है। आगे देखते हैं, आदर का विशेषण क्या होगा? आदर का विशेषण आदरणीय, आदरपूर्वक, आदर या अदार। तो 19 का सही उत्तर है ए, आदरणीय। आदर का सही उत्तर क्या हो जाएगा? आदरणीय, ठीक है, पूछा गया एग्जाम में। आगे देखते हैं, इतिहास का विशेषण क्या होगा? इतिहास का विशेषण ऐतिहास, ऐतिहासिक, इति, हिस्ट्री। देखिए इतिहास का अंग्रेजी नाम, आ, फिर इतिहास को ऐतिहास लिख सकते हैं, नहीं ऐतिहासिक लिख सकते हैं, ठीक है। इतिहास, इतिहास को दो पार्ट में तोड़ते तो इति और हास बनता है, तो उसी से लिया गया है, ठीक है। मतलब इसका ऐतिहासिक सही उत्तर हो सकता है, बीस का होगा नहीं, हो, हो, हो सही उत्तर ही है, ठीक है। तो ऐतिहासिक इसका सही उत्तर है। आगे देखते हैं, ओज, ओज का विशेषण क्या होगा? ओजवान, ओजस्वी, ओजसी, ओजी। तो क्या ओजस्वी सही उत्तर लग रहा है आपको? बिल्कुल सही, ओजस्वी इसका सही उत्तर है। ओज का ओजस्वी इसका सही उत्तर, बी नंबर। आगे देखते हैं, अवलंब का विशेषण क्या होगा? अवलंब का अवलंबिक, अवल, अवनी, अवलंबित। तो 22 का सही उत्तर हो जाएगा अवलंबित, डी नंबर इसका सही उत्तर है, अवलंबित इसका सही उत्तर है। आगे देखिए, समाज का विशेषण क्या होगा? सामाजिक, सामाजिक, समाज योग्य और सामाजिक। तो 23 का सही उत्तर क्या हो जाएगा बताइए दोस्तों, समाज का विशेषण क्या होगा? बी नंबर इसका सही उत्तर है, समाज का सामाजिक। देखिए इसमें सा नहीं लगा हुआ है, ठीक है, इसलिए गलत है, ये सही है, ठीक है, तेईस नंबर सही है। आगे देखते हैं, भारत का विशेषण क्या होगा? तो भारत का विशेषण भारतीय होगा, ए नंबर लगा दीजिए, ठीक है, ये पूछा जा चुका है 2019 में। आत्मा का विशेषण क्या होगा? तो आत्मा का विशेषण होगा आत्मा, आत्माजा, आत्मीय, आत्मिक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर, आत्मिक, आत्मा का आत्मिक, तो सी नंबर इसका सही उत्तर। तो इस प्रकार दोस्तों हमने एक से लेकर 25 तक सारे OBJECTIVE QUESTIONS को देखा, डील किया, उसे रिमेंबर किया, जो जो एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है उसको भी हमने देखा। अगर एक भी क्वेश्चन में डाउट होता है उसको बार-बार देखिए, समझिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कौन सा उत्तर आपको समझ में नहीं आया, ठीक है दोस्तों। तो 1 से 25 तक हमने क्वेश्चन देखा दोस्तों, इसे रिमेंबर कर लीजिए दोस्तों, ठीक है। Okay bye.